नमस्कार मित्रों स्वागते हैं आपका किरण ओनलाइन इस्टडी में और अपना जो क्रेव स्कॉर्च चल रहा है सेकंड क्रेड के लिए तो उसी में समास्तास्तर के विबिन्द विचारकों का योगदान पहला जो वीडियो मैंने डाला था समास्तर का अर्थ प्रकति और टरिप्रियक्ष के बारे में तो इसके बाद में ये उसका दूसरा टोपिक जो है इसके लिए भी में प्लैलिस्ट में भी आपको मिल जाएंगे वीडियो और डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक मिल जाएगी तो सुरू करते हैं दोस्तों और यहां जो विबिन विचारकों का यूगदान है उसमें हम तीन विचारकों के बारे हम पढ़ेंगे एक हैं इसमाईल दुर्खिम दूसरे आपके काल माक्ष और तीसरे हैं आपके मैक्स वेबर तो सुरू करते हैं इसमाईल दुर्खिम इनका जो समय है वो 1858 से 1917 तक माना गया है समासात्र की संस्तापक के रुप में दुर्खिम को कॉम्ट का उत्राधिकारी माना जाता है दुर्खिम ने उसे दरातल प्रदान किया इन्होंने समासात्र को समाज का अध्यन करने वाला विज्यान का है दुर्खिम प्रत्यक्ष वाद और विज्यान वाद में विश्वास करता है यानि जो है वो प्रत्यक्ष जो अपने सामने है और विज्यान पर ज़्यादा बल दिया है उन्होंने बोतिक विज्यान पर बहुत अधिक बल दिया है व्यक्तिक की व्यक्तिकत क्रिया है व्यक्तिक चेतना का प्रणाम है जो व्यक्ति जो भी क्रिया है करता है व्यक्तिकत व व्यक्तिक चेतना का प्रणाम है, यह इमाईल दुर्किम मानते हैं, सामाजिक तत्य, एक इंपोर्टेंट है सामाजिक तत्य, दुर्किम ने व्यक्तिक चेतना को, जो भी व्यक्तिक चेतना है, उसे मनोविज्यान का भाग माना, यानि यह मनोविज्यान जो है, उसका भाग है वेक्तिक चेतना उसमें उसका अध्यिन के दे जता है जबकि आपके सामाजिक चेतना जो सामाजिक चेतना है एवं जीवन के प्रतिपल को समाज़स्त्र में माना उन्हें ने कहा कि जो सामाजिक चेतना है या जो जीवन के प्रतिपल है वो जो है वो समाज़स्त्र का बाग है इसके अलावा दर्म ये समाजिक चेतना क्या है तो ये है आपके समाजिक तत्थे जो है वो दर्म है स्रम विवाजन आत्महत्या नेतिक्ता विश्वाष आदर्स विवा आधी ये सभी समाजिक तत्थे हैं दुर्खिम समुवदी विचारक है फलसरुक, चोरी, अपराध या आत्महत्या की दर्ग कम या ज़ादा है तो उसका प्रमुग कारण स्वैम समुव या समाज है ये दुर्खिम मानते हैं प्रांस में समाजवादी चिंतन में दुर्खिम की तीन प्रमुग देन हैं तो वो कौन सी हैं आईए जानते हैं प्रांस में जो समाजवादी चिंतन हैं उसमें दुर्खिम की तीन प्रमुग देन कौन-कौन सी हैं उसके बार हम बात करें दुर्खिम ने प्रत्यक्षवाद और समुवबाद में समन्द्वे स्थापित किया दूसरा सामाजी गटनाओं के अध्यान के लिए उसने विज्ञानिक पद्धिपर जोह दिया उसने का कि जो भी सामाज में गटनाओं हो रही है उस पर विज्ञानिक तरीके से हमें सोचना चीए समस्तर से संबंदित प्रमुक पुस्तकों वो पत्रिकाओं का प्रकार्शन जो है वो दूर्खिम के द्वारा करवाया दूर्खिम को समस्तर्य जगत का बुद्धिक दीरता दूर्खिम को जो है समस्तर्य जगत का बुद्धिक दीरता कहा जाता है दूर्किम की प्रमुक्त रचना है इसके बाद में है आपको याद कर लेनी चीए और आप चाहे तो इसका स्क्रीन सोट ले सकते हैं तो आपके लिए भाइदय मन्द हो जाएगा मैं आपको 10 सेकंड का समय देता हूँ इसके बाद बात करते हैं समाज में स्रम विभाजन तो समाज में स्रम विभाजन के लिए दूर्किम जो है स्रम विभाजन को समाजिक परिवर्तन का प्रमुक कारण मानते हैं प्रारम में स्रम विभाजन लिंग बेद, इस्त्री और पुरुष बेद तथा आयू के बेद के आदार पर बालक, युवा और व्रद्ध रहा होगा जन संग्या के आकार और गनत्व तथा मानवी आवशक्ताओं की विविन्ता और व्रद्धी ने स्ट्रम विबाजन को जन्म दिया स्ट्रम विबाजन के जन्म का प्रमुक कारण क्या था? जन संग्या के आकार में व्रद्धी होई होगी, फिर जन संग्या गनत्व बढ़ा होगा, मानवी आवशक्ताओं में भी व्रद्धी होई होगी और जो विविन्ता थी, इस वज़े से जो है, वो आपका स्ट्रम का विबाजन हुआ पूर्ति के लिए स्थरम विबाजन ही एक मात्र रास्ता है, स्थरम विबाजन ही समाज में विवीत प्रकार की एकता को जन्म देता है, प्राचिन समय में स्थरम विबाजन Лिंग बेद, और आयू बेद के अधार पर था यानि पुरुष और महिला को अलगरक स्रम दिया जाता था इसके इलावा आयू के इसाब से जवा हो स्रम को बढ़ा जाता उससे में जिस प्रकार की एक्ता थी उसे दुर्खिम ने यांत्रीक एक्ता जो एक्ता है उसे कहा है नाम देता है जरंसंग्या की व्रद्धी के कारण जिस जरंसंग्या की व्रद्धी हुई आधुनेक समाजों में जिस प्रकार की एक्ता पाई जाती है उसे दुर्खिम साविय वी एक्ता कहता है यानि जो अब वर्तमान में जो एक्ता है जिस वज़े इसे श्रम का विबाजन हुआ इसके बाद, इसे दुर्खीम जो है वो, साव यवी एकता कहता है, तो इस प्रकार से हमारा ये दुर्खीम तो समाप्त होता है, इसके बाद हम आगे बाद चित करते हैं, दुर्खीम के सामाजिक तत्थे की अवधारना, जो दुर्खीम द्वा विशेवस्तु माना है दुर्किम सामाजिक तत्थे वहवार विचार, अनुभव या क्रिया का वह पक्ष है जिसका निरिक्षन विशेशिक रूप से संभव है और जो एक विशेश डंग से विशेश डंग से विशेश विशेश करने को बाद्दे करता है दुर्किम ने कहा कि सामाजिक तत्थे का जो विवावार है वो हमें अपना विवावार करने के लिए बाद्दे करता है सामाजिक तत्थे वस्तुओ की तरह ही वास्तविकता है सामाजिक तत्थे की विशेशता है जो है वो दो प्रकार की बताई है दुर्खीम ने बहा है था और बात दे था तो इस परकार से जो हमारे तीन प्रमूग व्यक्ति हैं उनमें दुर्खीम का चेप्टर यही समापत होता है अब हम आगे बात करेंगे काल माक्ष के बारे में तो काल माक्ष के बारे में बात करने पहले बता दूँ अगर अब भी तक आपने मेरा चैनल सब्स्राइब नहीं किया है तो किरन ओनलाइन इस्टुडी को सब्स्राइब कर दीजिए क्योंकि आगे भी आपको और वीडियो मिलने है काल माक्ष काल माक्ष के बारे में बात करते है 1818-1883 का समय जर्मनी में जन्में काल माक्ष को आदुनिक समाजवादी विचारदारा का पीता कहा जाता है जो आदुनिक समाजवादी विचारदारा जो वर्तमान में चल रही है उसका पीता कहा जाता है जीवन प्रियन समाजवादी साहित्य की रचना काल माक्स द्वारा की जाती है काल माक्स प्रतम व्यावारिक दार्शनिक थे हैं एतियासिक गटनाओं पर अधिक बल दिया गया जो काल माक्स से उन्होंने एतियासिक गटनाओं जो हुई है उनके बारे में उन्होंने बात्चित करते हुए उन्हें व्यावार में प्रियोक किया पुंजीवत के दोशों का वर्णन जो पुंजीवत था उसके काल माक्स बहुत ज़्यादा विरोधी थे और उन्होंने जो है वो समाजवात के जो था उसको निर्मान करने के लिए काफी प्रयास किये थे और वर्ग विहिन समाज की स्थापना है तो उन्होंने सुनिचित प्रक्रिया का उलेक किया था यानि उन्हें बताया था कि केसे हम वर्गवीन समाज की स्थापना कर सकते हैं समाजवाद को भावुक एवं कालपनिक प्रष्ट भूमी से निकाल कर उसे विज्ञानी गुरूप प्रदान किया जो समाजवाद है उसके लिए उन्होंने उसके जो इस्तिरी पेले जो खराब थी उसको उन्होंने विज्ञानिक प्रदान किया पूरे विश्व में सामयवाद या समाजवाद के जित्ते भी समर्थक हैं वो माक्स के विचारों से जरूर प्रेरित होते हैं आपके क्योंकि सा की तरह पूजा जाता है तो कुछ लोग उन्हें दानों भी के थे जो पुंजी वादी विचारदारा की समगता के वो उन्हें दानों मन थे इंडेपिडेंस यह अठास सत्तान की क्रांती से संबनी थे बुक्स भी लिखी थी काल माक्स ने इसके बाद केपिटल और क्रेटिक और पॉलिटिकल एकोनमी यह तीन खंडों में प्रकासी थे और इसके बाद है दास केपिटल इसके बाद बात करते हैं माक्स से प्रमुक सिद्धान्त होगी तो माक्स के प्रमुक सिद्धान जो है वो दंदात्मक भूतिक वाद है पहला दूसरा वर्गयम वर्ग संगर्ष वर्गयम वर्ग संगर्ष का भी उनने सिद्धान दिया इतियास की भूतिक वादी आर्थिक व सिद्दान्त हैं और आगे की जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें हम इन सिद्दान्तों के बारे में विश्तरत अध्यन करेंगे जो हमारे टोपिक के इस आपसे जो इंपोर्टेंट हैं जिसे हम आगे की वीडियो में बात करेंगे वर्ग संगर्स के बारे में आपका जो वर्ग संगर्स है वो क्या है इस बारे में बात करेंगे वर्ग क्या है इस बारे में बात करेंगे ठीक है इसके बाद हम बात करेंगे एतियसिक बोतिकवाद इतियस की और बोतिकवादी व्याख्या जो है उसे हम करेंगे और इतियस के काल विबाजन की भी बात करे तो अभी काल मास्ण की अगले वीडियो में काल मास्ण और इसके बाध में हम बात करेंगे जो online study को सब्सक्राइब में नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इसका फाइदा मिले और साथ ही साथ वहाँ पर जिससे सब्सक्राइब करेंगे आप एक गंटे का बटन आएगा उस गंटे को बटन को दबा देंगे तो जैसे ही मैं यहां से वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी जिससे आपके इस्टडी को और ज्यादा फाइदा हो जाएगा थैंक्यू वेरी मच्च